हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? अच्छे हो ना? आज की मूवी एक ऐसे उग्रवादी लड़की के ऊपर है जिसे पुलिस पकड़ने में नाकामयाब रह चुकी है, मगर जब उसके मिशन के बीच उसका प्यार आ जाता है तो वह अपने लक्ष्य से डगमगा जाती है। मूवी का नाम है शीरी या स्वीरी, जो 1999 में रिलीज हुई एक कोरियन मूवी है। तो चलो इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं। 1992 का साल है और जगह है नॉर्थ कोरिया, जहां एक मिलिटेंट ग्रुप जिसका नाम एट स्पेशल फोर्स है, वहां कुछ उग्रवादियों को ब्रूटल ट्रेनिंग दी जा रही है, जिसका कमांडर है पार्क। इस ट्रेनिंग में दया नाम की कोई चीज नहीं होती। जो परीक्षा पास हुआ वो जिंदा रह गया और जो हार गया वो मर गया। और इन सब उग्रवादियों में होनहार सोल्जर है हीना, जिसका निशाना अचूक है और दिल में इंसानियत का नामो निशान नहीं है, मानो उसके दिल में कोई आग दबी हुई हो। और वह आग थी भूखमारी से मरती उसकी फैमिली। ट्रेनिंग सक्सेसफुली पूरी करने के बाद हीना को साउथ कोरिया के मिशन पे भेजा जाता है, जिसमें उसे स्वीरी नाम दिया जाता है, जो कोरिया की एक एग्रेसिव मछली का नाम है। हीना का मिशन होता है साउथ कोरिया के पॉलिटिशियंस की हत्या करना। छह साल गुजर जाते हैं। हीना साउथ कोरिया में रह के एक स्लीपर एजेंट का काम कर रही है। स्लीपर एजेंट मतलब जब मिशन होता है तभी वह एक्टिव हो जाती है, बाकी दिनों वह आम इंसानों की तरह जिंदगी बसर करती है। हिना साउथ कोरिया के सीक्रेट एजेंसी एनआईएस के रडार पे है, क्योंकि पिछले चार साल में उसने कई वीआईपीज की हत्या की है, मगर आज भी एजेंसी के पास उसका कोई सुराग नहीं, सिर्फ एक फोटो है। हो रही इन हत्याओं से सीक्रेट एजेंट्स भी परेशान है, खास करके रायन और मैसन, जो हिना के संबंधित सभी हत्याओं की छानबीन कर रहे हैं। हिना को ढूंढना यही उनकी जिंदगी बन चुकी है। हिना यह नाम उनकी जिंदगी पे इस कदर छाया हुआ है कि सपने में भी उन्हें हिना सरेआम उनका कत्ल करते हुए नजर आती है। हिना उनकी जिंदगी का ऐसा बुरा सपना है जिसने उनकी जिंदगी की नींद उड़ा दी है। रायन और मैसन पार्टनर से ज्यादा दोस्त भी है। वैसे रायन की जिंदगी में एक सुकून की बात भी है और वह है मन्नत, जिसे वह बहुत प्यार करता है और जल्दी ही वह दोनों शादी भी करने वाले हैं। वैसे मन्नत नहीं जानती कि रायन एक सीक्रेट एजेंट है। रायन ने भी सिक्योरिटी के चलते मन्नत को अपने जॉब के बारे में बताया नहीं। मन्नत एक फिश एक्वेरियम चलाती है और अल्कोहलिज्म के प्रॉब्लम से जूझ रही है। एक दिन मन्नत रायन को किसिंग गुरामी फिश की जोड़ी गिफ्ट करती है। उसका मानना है कि वह दोनों भी उन्हीं मछलियों की तरह है, क्योंकि किसिंग गुरामी में अगर एक फिश मर जाती है तो अपने पार्टनर की मौत के गम में दूसरी फिश भी मर जाती है। मन्नत रायन को आधा बुना हुआ स्वेटर दिखा के कहती है कि वह उनके शादी तक पूरा हो जाएगा। दोनों के रिलेशन को एक साल हुआ है। मन्नत के कहने पे रायन ने अपने ऑफिस के हर डेस्क पे एक फिश टैंक रखा है। मन्नत का मानना है कि फिश टैंक वर्किंग प्लेस पे रखने की वजह से काम का स्ट्रेस कम होता है, जिसकी देखभाल रायन का असिस्टेंट बोनी कर रहा है, जो मुंह पे से तो बेवकूफ दिखता है मगर है नहीं। एक दिन लिम नाम का एक वेपन डीलर रायन और मैसन को मिलने बुलाता है। उसके पास एक क्लाइंट को लेके इंफॉर्मेशन होती है जो जल्दी ही कोई बड़ा धमाका करने का इरादा रखता है। मगर मिलने के ऐन वक्त पे लिम मैसन के पीछे हिना को देखता है और डर के मारे भागता है। रायन उसका पीछा करता है और उस तक पहुंच जाता है, मगर इसके पहले कि लिम उसे कुछ बताए, सामने की बिल्डिंग के रूफ से हिना उसे शूट कर देती है। हिना की खासियत है वह हमेशा दो गोलियां चलाती है, हालांकि स्नाइपर में पांच गोलियां होती है। हाथ में आया मौका जाने की वजह से रायन और मैसन दोनों निराश हो जाते हैं। ऑटोप्सी डॉक्टर का कहना होता है कि वो जो कोई शूटर है उसका निशाना बहुत अच्छा है और वह जानता है कहाँ गोली मारने से तुरंत मौत होती है। हिना की निशानेबाजी से रायन और मैसन दोनों हैरान हैं। उन्हें सिर्फ इतना ही पता चलता है कि कुछ उग्रवादी साउथ कोरिया में कोई Terrorist अटैक करने जा रहे हैं या नॉर्थ कोरिया में एट स्पेशल फोर्स के उग्रवादी किसी बड़ी मिशन के लिए साउथ कोरिया जाने की तैयारी करते हैं, जिन्हें लीड कर रहा है commander Park. Eight special force की एक ही मांग है, नॉर्थ और साउथ कोरिया का एकीकरण। यहाँ और इंफॉर्मेशन जानने के लिए लिम के ऑफिस में रेड डाली जाती है, मगर रायन और मैसन को लिम के क्लाइंट के बारे में कोई इंफॉर्मेशन नहीं मिलती। लिम जैसे बड़े वेपन डीलर का मरना और उसमें हिना का हाथ होना, यह गुत्थी सीक्रेट एजेंसी सुलझा नहीं पाती, मगर उन्हें कंफर्म पता है कि हिना का नॉर्थ कोरिया से संबंध है। अब एट स्पेशल फोर्स के उग्रवादी सियोल पहुंच जाते हैं। उनका प्लान रेडी होता है, मगर वह प्लान क्या है वह एक राज है। एक शाम रायन, मैसन और मन्नत सेलिब्रेट करते हैं। वजह होती है रायन और मन्नत की होने वाली शादी। मन्नत मैसन से पूछती है कि क्या उसका शादी का कोई इरादा नहीं, तो मैसन उससे मजाक में कहता है कि उसकी भी एक गर्लफ्रेंड थी जिसके साथ उसका ब्रेकअप हुआ और जो कुछ दिनों से गायब है, वो उसे ढूंढ रहा है। इतना कह के वो मन्नत को हिना का फोटो दिखाता है, मगर वो फोटो देख के मन्नत थोड़ी डिस्टर्ब होती है। रात को घर लौटते वक्त मन्नत रायन से कहती है कि उसका स्वेटर ऑलमोस्ट तैयार हो गया है। दोनों अपने शादी के सपनों में खो जाते हैं। यहाँ मैसन को रिपोर्ट मिलती है कि लिम नेशनल डिफेंस लैब से कुछ हासिल करना चाहता था, तो अब रायन और मैसन लैब जाने की तैयारी करते हैं। तभी नेशनल डिफेंस लैब के एक साइंटिस्ट को हिना पॉइजनस सुई चुभो के मार डालती है। यह खबर मिलते ही रायन और मैसन वहां पहुंच जाते हैं। चीफ साइंटिस्ट से बात करने पर उन्हें पता चलता है कि लैब सी टी एक्स नाम के एक बॉम्ब पे research कर रही है जो न्यूक्लियर बॉम्ब के बराबर है, और लिम उनके उस मरे हुए साइंटिस्ट के जरिए वह बॉम्ब हासिल करना चाहता था। कोरियन मिलिट्री में जल्दी ही इस सी टी एक्स को शामिल किया जाने वाला है। सी टी एक्स की खास बात यह है कि वह एक लिक्विड बॉम्ब है जो पानी की तरह दिखता है। उसे ना कलर होता है और ना स्मेल। वह किसी भी बड़े मिसाइल बॉम्ब से दस गुना ज्यादा पावरफुल है। मैसन जान जाता है कि अगर ऐसा बॉम्ब Terrorist के हाथों लगा तो बहुत बड़ा नुकसान हो सकता है, मगर चीफ साइंटिस्ट का कहना होता है सी टी एक्स तक पहुंचना इतना आसान नहीं, उसके लिए चार तरह की परमिशंस और मंजूरी लगती है।
और इसलिए वो मरा हुआ साइंटिस्ट सीटीएक्स को हासिल नहीं कर पाया। मैसन को आश्चर्य होता है कि जिस सीटीएक्स को लेके इतना सीक्रेट रखा गया है उसके बारे में उग्रवादियों को कैसे पता चला। अब चीफ साइंटिस्ट उन्हें बताते हैं कि जल्दी ही होने वाले वेपन शो के लिए सीटीएक्स को मिलिट्री हेडक्वार्टर्स भेजा जाने वाला है। अब वह सीटीएक्स बड़ी हिफाजत के साथ मिलिट्री हेडक्वार्टर्स ले जाया जाता है। तो यहाँ एट स्पेशल फोर्स के उग्रवादी अपने वेपन्स लेके उसे हासिल करने निकल पड़ते हैं। सीटीएक्स की गंभीरता को समझ के रायन और मैसन दोनों हेलीकॉप्टर से उस खेमे की तरफ निकल पड़ते हैं। यहाँ एक टनल के बाहर पार्क और उसके उग्रवादी सीटीएक्स को ले जा रहे उस खेमे पे हमला करते हैं। कोरियन मिलिट्री सोल्जर्स उन वेल ट्रेन उग्रवादियों का मुकाबला नहीं कर पाते। पार्क के लोग वो दस सीटीएक्स हासिल करते हैं। रायन और मैसन मौका वारदात पे पहुंच जाते हैं, मगर तब तक पार्क जा चुका होता है। पार्क ने जाते वक्त उस ट्रक में एक टाइम बॉम्ब फिट किया होता है। रायन और मैसन बाल बाल उस बॉम्ब ब्लास्ट से बच जाते हैं। अब सीटीएक्स चोरी होने की वजह से कोरियन डिफेंस डिपार्टमेंट में हड़कंप मच जाता है। उन्हें पता चलता है कि हिना ने लिम को वो सीटीएक्स हासिल करने को कहा था, तो लिम ने एक साइंटिस्ट को रिश्वत दी थी, मगर जब लिम यह बात सीक्रेट एजेंट को बताने गया तो उसे मार दिया गया। तो वह साइंटिस्ट सीटीएक्स हासिल नहीं कर पाया तो उसे भी मारा गया। फिर उन्होंने इस तरह सीटीएक्स चोरी करने का प्लान किया। दस सीटीएक्स जिनमें पूरे शहर को तबाह करने की ताकत है, जो अब उग्रवादियों के हाथ में है। इस बात से सब टेंशन में आते हैं। यहाँ मैसन को शक होता है कि क्यों हर बार उनके आने के पहले ही यह सब चीजें होती है। जैसे कि वह लीम से मिलने वाले थे तो उसे मारा गया, वह लैब जाने वाले थे तो साइंटिस्ट को मारा गया, और जब वह उस खेमे के साथ जाने ही वाले थे तो उन्हें खत्म कर दिया गया। मतलब उनकी हर चाल का पता दुश्मन को पहले चल जाता है। दूसरी भाषा में उनके डिपार्टमेंट में कोई तो ऐसा है जो दुश्मनों से मिला हुआ है, जो अंदर की इंफॉर्मेशन दुश्मन तक पहुंचाता है। अब मैसन अंदर ही अंदर रायन को शक की निगाहों से देखने लगता है। यहाँ पार्क हिना को यानी स्वीरी को मैसेज करता है कि वह किसिंग गुरामी को यानी रायन को मार दे। उनके अगले बड़े मिशन के पहले हिना को यह काम करना है। अगले ही दिन न्यूज आती है कि साउथ और नॉर्थ कोरिया के बीच प्रेजेंटेशन फुटबॉल मैच होने वाला है, जिसे दोनों देश के प्रेसिडेंट अटेंड करने वाले हैं। तो यहाँ शक के चलते मैसन रायन के घर और कार में हिडन माइक्रोफोन लगा देता है। दूसरे दिन रायन अपने असिस्टेंट बोनी के साथ एजेंसी के साइंटिस्ट विक्टर के पास जाता है। वह जानना चाहता है कि सीटीएक्स कैसे काम करता है। विक्टर उसे बताता है कि सीटीएक्स पे रोशनी पड़ते ही उसमें रिएक्शन शुरू होता है और जब वह आग के कांटेक्ट में आता है तो बॉम्ब के अंदर रखा नाइट्रोकेमिकल बॉल रेड होना शुरू होता है। फिर नाइट्रो, अल्फा और बीटा का कॉम्बिनेशन होता है और वह बॉल फट जाता है। बॉम्ब फटते ही कमाल की आग पैदा करता है, जिससे एक किलोमीटर के रेडियस में जितनी भी चीजें हैं उन सब का विनाश होता है। तो अगर बॉल को लाल होके ऊपर आने के पहले यानी 10 मिनट के अंदर रोका नहीं गया तो वह ब्लास्ट होगा। बॉम्ब को ब्लास्ट होने से रोकने का एक ही तरीका है, आग या लाइट दोनों में से किसी एक चीज को बंद करना। या एजेंसी के हाथ पार्क की इमेज लगती है जो उस दिन खेमे पे किए गए हमले के दिन ली गई थी। तभी हमें यह भी पता चलता है कि रायन और पार्क का पहले भी मुकाबला हो चुका है। दस साल पहले पार्क ने प्लेन को हाईजैक करने की कोशिश की थी, मगर वह नाकामयाब रहा। तब वह रायन के हाथों से बच के भागा था। एजेंसी चीफ रायन से कहते हैं कि वह मालूम करे कि पार्क के दिमाग में क्या चल रहा है, वह उन दस सीटीएक्स को कहाँ इस्तेमाल करने वाला है। तभी पार्क का आदमी एक सीटीएक्स को कहीं पे फिट करता है। चीफ के हिसाब से सीटीएक्स चुराने की तीन ही वजह हो सकती है। एक, वह किसी और देश को बेचा जाने वाला है। दूसरा, उसे ब्लास्ट करने की धमकी देकर किसी प्रकार का समझौता किया जाएगा। और तीसरा, उसे Terrorist अटैक के लिए इस्तेमाल किया जाएगा। अगर ऐसा हुआ तो उसमें काफी बेगुनाह लोग मरने की आशंका है। रायन को लगता है कि सीटीएक्स ब्लास्ट के लिए ही इस्तेमाल किया जाएगा, मगर वह समझ नहीं पा रहे नॉर्थ कोरियन एट फोर्स ऐसा क्यों करना चाहती है, जबकि नॉर्थ और साउथ कोरिया के प्रेसिडेंट एक दूसरे से दोस्ती का हाथ मिलाने जा रहे हैं। तभी पार्क हमें किसी जगह सीटीएक्स फिट करते हुए दिखाई देता है। दूसरी ओर रायन पुलिस चीफ से मुलाकात करता है और उन्हें आने वाले संकट से आगाह करता है। वह पुलिस चीफ को तैयार रहने बोलता है। तभी सामने के टेरेस पे खड़ी हिना अपने स्नाइपर गन में दो बुलेट्स डाल के रायन पे निशाना लगाती है। वह ट्रिगर दबाती है, मगर गोली पुलिस चीफ को लगती है। रायन सरप्राइज है कि हिना को कैसे पता चला कि वह पुलिस चीफ से मिलने वाला है, क्योंकि ये बात बहुत सीक्रेट थी। तभी रायन को पार्क का फोन आता है। वो उससे कहता है कि हिना के निशाने पे वह था, ना कि पुलिस चीफ। लकीली वो बच गया। अब पार्क उसे बताता है कि उसने शहर की दस जगह सीटीएक्स फिट किए हैं। पहला ब्लास्ट गोल्डन टावर पे होगा, तो हो सके तो उसे रोके। तो अब सब पुलिस और फायर ब्रिगेड की गाड़ियां गोल्डन टावर बिल्डिंग पहुंच जाती है। वह बॉम्ब को ढूंढने निकलती है, मगर उसे डिफ्यूज करने के पहले ही वह ब्लास्ट होता है, जिसमें पूरी बिल्डिंग तबाह हो जाती है। काफी लोग मर जाते हैं। अब सिक्योरिटी के चलते रायन मन्नत को अपने घर लेके आता है। मन्नत किसी बात को लेके डिप्रेस है और शराब पीती जा रही है, मगर वो उसका रीजन रायन को बता नहीं पाती। अब रायन एक चाल चलता है। वह मैसन को फोन करके उससे कहता है कि उसे किसी का फोन आया था। वह शख्स हिना और सीटीएक्स के बारे में सब जानता है और वह मिलना चाहता है, तो अब वह जल्दी एक थिएटर में आ जाए। मगर जब मैसन थिएटर पहुंचता है तो वहां उसे ढेर सारे सोल्जर्स दिखाई देते हैं। उसे रायन से पता चलता है कि उसे मैसन पे शक है कि वह एजेंसी के सीक्रेट्स एट स्पेशल फोर्स से लीक कर रहा है। तो अब मैसन ने इस मीटिंग की बात भी जरूर पार्क तक पहुंचाई होगी, तो पार्क जाल में फंस के जरूर आएगा। मैसन रायन से कहता है कि वह गद्दार नहीं है, उल्टा वह रायन पे इल्जाम लगाता है कि वह एट फोर्स से मिला हुआ है, इसलिए हिना जैसे शार्प शूटर ने उसे अब तक नहीं मारा, वरना दो के बदले तीन बुलेट्स चला के वह कभी भी रायन को मार सकती थी। अब यह दो पार्टनर्स एक दूसरे के खिलाफ हो जाते हैं। तभी पार्क अपने दो साथियों के साथ उस थिएटर में आता है। अंदर आते ही टास्क फोर्स उस पर फायरिंग शुरू करती है। पार्क साथियों के साथ बाहर भागता है तो फोर्स फायरिंग करते हुए उनका पीछा करने लगती है। काफी लंबी फायरिंग के बाद पार्क का एक साथी मर जाता है तो दूसरी लेडी पॉइजन कैप्सूल खा के सुसाइड करती है। पार्क भी घायल होता है, उसकी गोलियां खत्म होती है। अब जब टास्क फोर्स उसे शूट करने वाली होती ही है कि तभी उसकी मदद करने हिना आती है। वो गोलियां बरसा के फोर्स के एक एक आदमियों को शूट करने लगती है। पार्क एक औरत को हॉस्टेज बना के वहां से भाग जाता है। तो अब रायन हिना के पीछे पड़ जाता है। वह छुपके से उसका पीछा करने लगता है। एक मोड़ पे हिना गायब होती है, मगर जब रायन सामने देखता है तो वह मन्नत का फिश एक्वेरियम शॉप होता है। वह चुपके से शॉप के अंदर जाता है और अंदर का नज़ारा देख के शॉक होता है। उसकी मन्नत ही हिना होती है। रायन अंदर से पूरी तरह टूट जाता है। उसका प्यार उसकी सबसे बड़ी दुश्मन थी, जिससे उसने प्यार किया। उस मन्नत ने उसके साथ सिर्फ विश्वासघात किया था, जिससे वह शादी रचाने जा रहा था वही देश की सबसे बड़ी दुश्मन थी। अब उसे समझ में आता है कि क्यों हिना ने उसे आज तक शूट नहीं किया। रायन के जाने के बाद पार्क हिना के शॉप में आता है और वहां रखा हिना और रायन का फोटो देख के वह भी समझ जाता है कि क्यों हिना ने रायन को नहीं मारा। वो उस पर बहुत गुस्सा होता है। वो उससे कहता है, हमने हमारी जवानी इसलिए नहीं जलाई कि किसी से शादी करके घर बसाए। पार्क हिना को गन देके बोलता है कि अगर तुम अपनी राह भटक गई हो तो अभी अपने आप को खत्म करके फैसला करो। मगर जब हिना गन अपने सर पे लगा के ट्रिगर दबाती है तो उसमें बुलेट्स नहीं होती। पार्क उसे कहता है, अगर जान देनी है तो अपने देश के लिए दे दो। या रायन ऑफिस आके मन्नत का डेटा निकालता है तो उसे पता चलता है असली मन्नत कोई और है। हिना उस मन्नत की आइडेंटिटी इस्तेमाल कर रही है और वो लेडी किसी हॉस्पिटल में क्रिटिकल बीमारी के लिए एडमिट है। अब रायन उस लेडी को मिलने हॉस्पिटल जाता है तो उसे पता चलता है कि हिना उस लेडी के घर पे रेंट पे रहा करती थी और दो साल पहले वह अपनी प्लास्टिक सर्जरी करवाने जापान गई थी। अपना चेहरा बदल के हिना से वो मन्नत बन गई। यहाँ पार्क एजेंसी हेडक्वार्टर फोन करके बोलता है कि वह जल्दी ही एयरपोर्ट पे ब्लास्ट करने वाला है, जिससे सब लोग टेंशन में आते हैं। तभी बोनी मैसन से कहता है कि उसकी लापरवाही की वजह से उसके डेस्क पे रखी फिश टैंक की मछलियां मर रही है। तभी न जाने मैसन के दिमाग में क्या आता है, वह उस मरी हुई मछली का पेट फाड़ता है तो उसमें से उसे एक हिडन माइक्रोफोन मिलता है। मतलब एनआईएस के ऑफिस में हर एजेंट के डेस्क पे रखी फिश टैंक में तैरती मछलियों के अंदर माइक्रोफोन छुपाया हुआ होता है और उसी माइक्रोफोन के जरिए उनकी बातें उन नॉर्थ कोरियन उग्रवादियों तक पहुंच जाती थी।
और यह सब फिश टैंक मन्नत ने उनके ऑफिस में रखी थी। अब मैसन रायन के घर छुपाए माइक्रोफोन से हीना और पार्क की बातें सुनता है और वह भी समझ जाता है मन्नत ही हीना है। तभी न्यूज आती है कि फुटबॉल स्टेडियम में नॉर्थ कोरिया और साउथ कोरिया के बीच आज मैच होने वाला है, जिसे देखने नॉर्थ और साउथ दोनों कोरिया के प्रेसिडेंट आने वाले हैं। या मैसन मन्नत के शॉप पहुंच जाता है, जहां उसे मन्नत के पर्स से गिरा हुआ फुटबॉल मैच का टिकट मिलता है। वह समझ जाता है उन उग्रवादियों का दोनों देश के प्रेसिडेंट को उड़ाने का प्लान है, ताकि दोनों देश कभी दोस्त ना बन सके। मगर मैसन मन्नत से मिलने अकेला नहीं आया, बल्कि पूरी फोर्स और तैयारी के साथ आया है। मैसन मन्नत से कहता है कि मैंने खामखा मेरे पार्टनर पे शक किया, मगर बुरा तो इस बात का लग रहा है कि वो तुम जैसी औरत से प्यार करता है। तभी पार्क अपने साथियों के साथ उस शॉप पे अटैक करता है। पार्क मैसन को शूट करता है। टास्क फोर्स और उनके बीच काफी फायरिंग होती है, मगर पार्क हिना के साथ वहां से भागने में कामयाब होता है। तभी रायन वहां पहुंचता है। मैसन रायन को फुटबॉल मैच का टिकट देके हमले के बारे में बताता है और मर जाता है। अब रायन ठान लेता है कि वह ना सिर्फ देश के दुश्मनों को मारेगा, बल्कि अपने दोस्त की मौत का बदला भी लेगा। अब रायन अपनी कार से स्टेडियम की ओर निकल पड़ता है। रास्ते में वह चीफ को फोन करके बताता है कि उन्हें गुमराह करने के लिए एयरपोर्ट ब्लास्ट का बताया गया था। दरअसल हमला स्टेडियम में होने वाला है, मगर चीफ उसकी नहीं सुनता, उल्टा वो उसे पागल ठहरा के ऑफिस जाने कहता है। तो अब रायन अकेला फाइट करने की ठान लेता है। तो दूसरी ओर पार्क हिना के साथ स्टेडियम पहुंचता है। हिना टॉयलेट में छुपाई स्नाइपर हासिल करती है। तो पार्क और उसके बाकी साथी सिक्योरिटीज को मार के उनका ड्रेस पहन लेते हैं। तभी रायन भी स्टेडियम पहुंचता है। पार्क मीडिया कंट्रोल रूम पे कब्जा करता है और वहां के ऑपरेटर को प्रेसिडेंट स्टेज के ऊपर लगाई लाइट्स ऑन करने बोलता है, क्योंकि उन्हीं लाइट्स के पीछे सीटीएक्स बॉम्ब फिट किए गए हैं जो रोशनी से एक्टिवेट हो जाएंगे। लाइट्स ऑन होते ही सीटीएक्स में रखा बॉल एक्टिवेट होना शुरू होता है, जो 10 मिनट में ब्लास्ट होने वाला है। यहाँ फुटबॉल मैच शुरू होता है। भीड़ में रायन हिना को खोजने लगता है कि तभी उसकी नज़र प्रेसिडेंट स्टेज के ऊपर जल रही लाइट की ओर जाती है। वह पार्क का प्लान समझ जाता है। अब जब वह मीडिया रूम आता है तो पार्क और उसके साथी उसे घेर लेते हैं। पार्क उससे कहता है कि तुम्हारे देश में लोग गाने गा के एंजॉय कर रहे हैं, तो हमारे देश में लोग भूखमारी से मर रहे हैं। हम दोनों देश को एक करना तो चाहते हैं, मगर ये पॉलिटिशियंस वो होने नहीं देंगे। ऐसे करप्ट पॉलिटिशियंस को मारना ही होगा। अब मौका देख के रायन पार्क पे गन तान देता है, मगर वह उग्रवादी मिशन के लिए अपनी जान भी देने के लिए तैयार है। तभी पीछे से बोनी टास्क फोर्स के साथ हमला बोल देता है। दोनों के बीच गन फायरिंग शुरू होती है तो रायन और पार्क आपस में लड़ने लगते हैं। अब बॉम्ब ब्लास्ट होने में तीन मिनट से भी कम वक्त रह जाता है। पार्क चाकू निकाल के रायन को मारने जाता है, मगर रायन वही चाकू पार्क के सीने में भोंक देता है और मेन पावर सप्लाई ऑफ करने दौड़ता है, मगर पार्क घायल हालत में भी उसे रोकने जाता है तो बोनी उसे शूट कर देता है। बॉम्ब ब्लास्ट होने में सिर्फ एक मिनट रह जाता है कि तभी रायन पावर ऑफ कर देता है पावर ऑफ होते ही एक्टिवेशन रुक जाता है। यहाँ स्टेडियम में बैठी हिना देखती है कि लाइट्स ऑफ हो गए हैं। वह समझ जाती है कुछ तो गड़बड़ हुई है, तो वह प्रेसिडेंट को मारने मुड़ती है। तो रायन वॉकी टॉकी से प्रेसिडेंट की सिक्योरिटी को अलर्ट करता है। अब सिक्योरिटी प्रेसिडेंट को कवर करती है। हिना गोली चलाती है मगर निशाना चुकता है। दोनों देश के प्रेसिडेंट स्टेडियम से निकलते हैं। अब हिना पार्किंग में प्रेसिडेंट को मारने दौड़ती है तो रायन उसके सामने आके खड़ा हो जाता है। वो हिना को गन पॉइंट पे लेता है। हिना प्रेसिडेंट की कार के ऊपर गोली चलाती है तो रायन हिना पे गोली चलाता है। प्रेसिडेंट तो बच जाता है मगर हिना रायन को देखते हुए दम तोड़ देती है। अब रायन की इंक्वायरी होती है कि इतनी बड़ी उग्रवादी के साथ उसने रिश्ता रखा। इंक्वायरी ऑफिसर से रायन को पता चलता है कि हिना प्रेग्नेंट थी, जो रायन नहीं जानता था। रायन अपनी लापरवाही को कबूलता है। अब जब वह हिना के एक्वेरियम शॉप आता है तो उसे हिना का उसके लिए छोड़ा हुआ वॉइस मैसेज मिलता है, जिसमें उसने कहा होता है कि उसने रायन के साथ जो पल बिताए हैं वही उसकी जिंदगी है। रायन वहां रखा बॉक्स खोलता है तो उसमें हिना ने उसके लिए बनाया हुआ स्वेटर होता है जो अब बन के रेडी है। रायन हॉस्पिटल जाके असली मन्नत से मिलता है और उसे हिना ने दिए हुए किसिंग गुरामी देता है। वो उसे बोलता है उनमें से एक मर जाता है तो दूसरा भी मर जाता है। दिल के अंदर रायन भी कहीं मर चुका है। मन्नत उसे एक गाना सुनाती है जो हिना का फेवरेट सॉन्ग था। रायन वह गाना सुनते हुए हिना की यादों में चला जाता है और मूवी यहाँ खत्म होती है। अगर एक्सप्लेनेशन अच्छा लगा हो तो please subscribe, like, share, comment कर देना, नोटिफिकेशन बेल बजाना। फिर मिलेंगे नई मूवी के साथ। Thanks for watching.